Hello friends, welcome to Great Indian Khazana. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि अगर कभी आपके अकाउंट से कोई फ्रॉड हो जाता है, यानी कि गलत तरीके से आपके अकाउंट से पैसे निकाल लिए जाते हैं जिसमें आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि आपके पूरे पैसे आपको वापस मिल जाए, आपका कोई नुकसान ना हो। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप लोग आखिरी तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि मान लीजिए कभी आपके अकाउंट से कोई फ्रॉड हो जाता है, गलत तरीके से कोई आपके अकाउंट से पैसे निकाल लेता है जिसमें आपकी कोई भी जिम्मेदारी नहीं है और ना ही आपने अपने अकाउंट की डिटेल किसी के साथ शेयर की है, फिर भी किसी ने गलत तरीके से फ्रॉड करके आपके अकाउंट से पैसे निकाल लिए, तो इस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, आरबीआई की गाइडलाइन है कि अगर आपके अकाउंट से कोई फ्रॉड होता है तो आप तीन दिन के अंदर अंदर अपने बैंक को इसके लिए इन्फॉर्म कर दें। अगर आप अपने अकाउंट से होने वाले फ्रॉड की इंफॉर्मेशन तीन दिन के अंदर अंदर बैंक को दे देते हैं तो इस नुकसान में फिर आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं रहती, यानी कि आपके अकाउंट से जितने भी रुपए कटे हैं वो बैंक को पूरे के पूरे आपको वापस करने होंगे, आपका एक भी रुपए का नुकसान नहीं होगा। और दूसरी गाइडलाइन ये है कि अगर आपने चार से लेकर के सात दिन के अंदर अंदर बैंक को इन्फॉर्म किया, यानी कि जब आपके अकाउंट से फ्रॉड हुआ तो शुरू के तीन दिन आपने इन्फॉर्म नहीं किया, लेकिन चार से लेकर के सात दिन के बीच में आपने बैंक को जाकर के इन्फॉर्म कर दिया, तो पांच हजार से लेकर के पच्चीस हजार रुपए तक की जिम्मेदारी आपकी होगी। यानी कि ये डिसाइड किया जाएगा जितना भी आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट होगा, जितने भी रुपए आपके गलत तरीके से निकाले गए हैं, ये उस राशि पर डिपेंड करेगा कि आपसे कितने रुपए वसूले जाएंगे। तो पांच हजार से पच्चीस हजार रुपए तक आपसे लिए जा सकते हैं। और वहीं अगर आपने सात दिन बाद बैंक को इन्फॉर्म किया, जब आपके अकाउंट से फ्रॉड हुआ और उसके सात दिन बाद आप बैंक को इन्फॉर्म कर रहे हैं, तो फिर बाद में ये बोर्ड तय करेगा कि आपसे कितने रुपए लिए जाएं, यानी कि कितने रुपए का नुकसान है और कस्टमर को इसमें से कितने रुपए भरने हैं। तो दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिए कि अगर कभी भी आपके अकाउंट से कोई फ्रॉड हो जाता है तो जल्दी से जल्दी जाकर के बैंक को इस बारे में इन्फॉर्म करिए, अपनी कंप्लेन दर्ज कराइए और ये काम आप तीन दिन के अंदर अंदर जरूर कर लीजिए, जिससे कि आपके एक भी रुपए का नुकसान ना हो। जो भी रुपए आपके अकाउंट से गलती से गलत तरीके से निकाले गए हैं वो पूरे के पूरे आपको वापस मिल जाएं, क्योंकि अगर आप इस काम में जरा भी देरी करेंगे तो फिर नुकसान आप ही को उठाना पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के लिए जरूर यूजफुल होगा। तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे शेयर कर दीजिए, चैनल से नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए जिससे हमारे सभी वीडियो आप तक पहुंचे। अपने कमेंट करिए। Thanks for watching.